भारतीय दर्शन की जो दो परंपराएं हैं उसमें एक आस्तिक दर्शन की परंपरा है, एक नास्तिक दर्शन की परंपरा है। नास्तिक दर्शन भी बहुत उच्च कोटि के दर्शन हैं भारत में। केवल वो इसलिए नास्तिक कहलाते हैं कि वो वेद को प्रमाण नहीं मानते। इसमें हमारा सबसे पहला दर्शन जो है वो बौद्ध दर्शन है। भगवान बुद्ध जो हैं उन्होंने ये देखा कि लोगों ने वेद ज्ञान को विकृत करके कर्मकांड में बदल दिया है सारा, और वैदिक यज्ञ जो थे उनका विकृत रूप ये कर दिया, उसका रूप ये बना दिया, वैदिक हिंसा हिंसा न भवति। वेद के नाम से अगर हिंसा करोगे, किसी को मारोगे तो वो हिंसा नहीं कहलाएगी। इसलिए बलि देनी शुरू कर दी। कहीं घोड़े की बलि हो रही है, कहीं बिकरे बकरे की बलि हो रही है। तो बुद्ध जो थे उन्होंने कहा कि इसके कर्मकांड का खिलाफ आवाज़ उठानी है, तो इसका तरीका एक ही है कि हम वेद के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे। जिस वेद को विकृत किया जा सकता है, जिस ज्ञान को, वो सच्चा ज्ञान नहीं हो सकता। अगर वेद का सच्चा ज्ञान होता तो ब्राह्मण उसको विकृत नहीं करते। तो इसलिए उन्होंने वेद के को सोच करके कहा कि स्वतंत्र चिंतन करो। और बुद्ध के अनुयायी अनुयायी जो थे धर्म कीर्ति, उन्होंने धर्म कीर्ति ने ब्राह्मणों के सामने जाकर के, काशी ब्राह्मणों का अड्डा था, वहाँ जाके काशी में ब्राह्मणों को कहा कि जो आदमी अपने विवेक का प्रयोग नहीं करता, अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं करता, केवल वेद को ही प्रमाण मान करके कह देता है, उससे ज़्यादा मूर्ख दुनिया में कोई नहीं हो सकता। गंगा जल बहुत पवित्र है, वेद में लिखा हुआ है गंगा जल पवित्र है। मैं अपनी बुद्धि से देखूंगा, मैं गंगा जल पीऊँ इसको और उससे मुझे बीमार हो गया, तो मैंने वेद को प्रमाण माना, गंगा बुद्धि का प्रयोग नहीं किया, मैं तो क्लेश में फंस गया। इसलिए उन्होंने कहा कि वेद को प्रमाण मानने की बजाय अपने विवेक को प्रमाण मानो और विवेक से निर्णय करो कि क्या सत्य है क्या सत्य नहीं है। तो बुद्ध ने क्या काम किया, उन्होंने कहा वेद को एक तरफ रख दो, और वेद को एक तरफ रख करके बुद्ध ने काम, सबसे पहला काम ये किया कि उन्होंने कहा कि हम जो बुद्ध में वेद में जो बातें की हैं उनको अव्याकृत प्रश्न हैं सारे वेद के। वेद के जो प्रश्न हैं जो वेद में उठाए गए हैं वो व्याकृत नहीं है, यानी उनका कोई उत्तर हो ही नहीं सकता।
और इस, इसके लिए हम आज लोगों को जो जवाब देते कहते हैं कि बुद्ध की बात को समझना है अगर, तो बुद्ध ये कहना चाहते हैं कि एक आदमी ने प्रश्न किया प्लेटो की तरह से। प्लेटो ने कहा कि उत्तर देने से बुद्धि का पता नहीं लगता कितनी बुद्धि है। A man is not known from the type of the answers that he give, because there are many questions, ये प्लेटो कह रहे हैं, which contain their own answer, and there are other questions which the wisest man of the world cannot reply. इसको हम बुद्ध प्लेटो की बात को जब हम हिंदी में लोगों को समझाते हैं तो हमने कहा कि प्लेटो ये कहता था कि जो आदमी प्रश्नों के उत्तर दे देता है, उत्तर देने से उसकी बुद्धिमानी पता नहीं लगती, बुद्धिमानी पता लगती है type of the questions that is. तो हमने कहा हिंदी में क्या कहते हैं हम इसको कि कुछ क्वेश्चन, बुद्ध प्लेटो कहता है कि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसके कुछ उसका आंसर ही क्वेश्चन के अंदर होता है। अगर आपने आंसर दे दिया तो क्या बुद्धिमानी हुई? क्योंकि एक आदमी ने प्रश्न किया कि ये बताओ मेरे थैले में क्या है, मेरे थैले में ये बताओ कि मेरे थैले में कितने संतरे हैं, और अगर आप बता दोगे मैं आठों के आठों आपको दे दूंगा। तो इस क्वेश्चन का जो उत्तर है वो तो प्रश्न का उत्तर क्वेश्चन के अंदर ही है, आपने इसका जवाब दे दिया तो क्या बुद्धिमानी हुई। दूसरा वो कहता है कि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनके उत्तर हो जवाब ही नहीं दिया जा सकते। जैसे एक आदमी ने कहा कि मेरा भाई 80 किलोमीटर 100 किलोमीटर की स्पीड से गाड़ी चलाता है, तो बताओ मेरी आयु कितनी है। अब दुनिया का वाइजेस्ट मैन भी इसका जवाब नहीं दे सकता। तो आप, एक आदमी आया जी दुनिया का बड़ा बड़ा भारी साइंटिस्ट है, न्यू इसका जवाब दे। अब उसने जवाब नहीं दिया तो क्या क्या साइंटिस्ट है तू। तो इसलिए उन्होंने कहा कि type of the question, question ऐसे रेज करो जिससे पता लगेगा आप विजडम आप। तो उन्होंने कहा कि वेद में जो क्वेश्चन उठाए गए हैं वो अव्याकृत हैं, ऐसे हैं जिनका कोई क्वेश्चन, जिनका कोई जवाब दे ही नहीं सकता दुनिया के अंदर। जैसे उन्होंने कहा कि ये वेद में क्वेश्चन उठाया गया कि ये बताओ दुनिया किसने बनाई, इसका बनाने वाला कौन है। तो लोगों ने कहा जी दुनिया भगवान ने बनाई। उन्होंने कहा भगवान तो निराकार है, कैसे बना दिया? तो उन्होंने कहा भगवान को साकार मान लो। अब निराकार साकार का झगड़ा चल रहा है, जिस दिन से दुनिया बनी है भगवान निराकार है साकार है, आज तक तय नहीं हो सका। तो अव्याकृत प्रश्न है ये।
तो ऐसे वेद के जितने भी प्रश्न हैं, छह प्रश्न हैं वेद के, और छहों के छह ऐसे जिनका आज तक कोई उत्तर नहीं दे सका। इसलिए वेस्टेज ऑफ टाइम है, वेद के प्रश्नों का उत्तर देना जो है वेस्टेज ऑफ टाइम है। इस टाइम को कहाँ प्रयोग करो? इस टाइम को मानवता के कल्याण के लिए। इसलिए बुद्ध धर्म को ह्यूमनिज्म, ह्यूमनिज्म माना जाता है। बुद्ध कहता है कि भगवान के बारे में सोचने की बजाय मानव के बारे में सोचो। अब जब आदमी मानव के बारे में सोचेगा तो भगवान कहाँ चले जाएंगे? तो बुद्ध ने भगवान को एलिमिनेट किया, भगवान को निकाल दिया। कैसे निकाल दिया? बुद्ध ने इस तरह से निकाला, उन्होंने कहा इस संसार के अंदर इतना पाप ही पाप दिखाई दे रहा है, चारों तरफ बकरों की बलि चढ़ रही है, ब्राह्मण लोगों को ठग रहे हैं, इतना पाप हो रहा है, अगर भगवान शक्तिमान है तो पाप को ठीक क्यों नहीं करता? तो बुद्ध ने वो जो ब्राह्मण थे उनसे पूछा कि अगर भगवान के अंदर बहुत शक्ति है तो भगवान पापियों को दंड क्यों नहीं देता, पाप दूर क्यों नहीं देता, दुनिया के अंदर पाप क्यों है? तो उन्होंने कहा भगवान या तो मेरी तरह से है कि वो दुर्बल है, बेचारा देखता तो रहता है कि पाप हो रहा है, लेकिन शक्ति नहीं है उसके अंदर इसको दूर करने की, और या फिर ऐसा है कि वो पाप का जो पोषण हो रहा है, भगवान उसे देख के खुश हो रहा है, तो भगवान पापियों को देख के खुश होता है, वो पाप को दूर नहीं कर सकता। तो ऐसा भगवान जो या तो कमज़ोर है, पाप को दूर नहीं कर सकता, या पाप का पोषण करने वाला है, मैं उस भगवान की पूजा क्यों करूं? इसलिए भगवान पूजनीय नहीं है। ब्राह्मण कहने लगे, वो कहने लगे जवाब दो, ब्राह्मणों से पूछा इसका, ब्राह्मण कोई जवाब नहीं दे सके। उन्होंने कहा भगवान को निकालो। फिर सारनाथ में गए भगवान। सारनाथ में उन्होंने कहा कि कर्म प्रधान है, भगवान प्रधान नहीं है। तो ब्राह्मण कहने लगे क्यों नहीं है? उसने कहा कि मैंने अपने घर में नीम का बीज बोया है, तुम यहाँ चालीस साल से भगवान की पूजा कर रहे हो, उस मेरे नीम को तुम्हारा भगवान क्या आम बना देगा? चालीस साल से पूजा कर रहे हो। उन्होंने कहा नीम तो नीम ही रहेगा। उन्होंने कहा जब नीम नीम रहेगा तो मैं भगवान की पूजा क्यों करूं? और अगर मैंने आम का पेड़ बोया है लेकिन भगवान को गालियां दे रहा हूं मैं, तो तुम्हारा भगवान मेरा बिगाड़ क्या लेगा, उसे नीम का पेड़ बना देगा क्या? तो मेरे कर्म प्रधान हैं, जब मैं अपने कर्म की तख्ती लेकर के जाऊंगा। इसलिए हमने बुद्ध धर्म को कहा कि स्ट्रिक्ट कॉजल लॉ है, कार्य कारण का बहुत कठोर संबंध है बुद्ध में। भगवान कार्य और कारण के नियम को नहीं बदल सकता। नीम के पेड़ से भगवान आम पैदा नहीं कर सकता और आम के पेड़ से भगवान नीम। इसलिए जब भगवान के पास जाओ तो कर्म लेकर के जाओ, मैंने ये कर्म किया है, इस कर्म का फल क्या है? नरक। तू मुझे, मैं तुझे रोज जाके पूजा करूं तो तू मुझे स्वर्ग नहीं दे सकता। मैंने ये कर्म किया है, इस कर्म का फल है स्वर्ग, इस कर्म का फल मुझे काजल लौ की तरह स्वर्ग मिलेगा, तू मुझे नरक में नहीं भेज सकता। तो कहते जब भगवान मेरे उस कर्म के बदल नहीं सकता तो ऐसे भगवान की मैं क्या पूजा करूं? तो अपने कर्म को देखो, भगवान की चिंता मत करो। कर्म प्रधान है जिसको भगवान भी नहीं बदल सकता। तो बौद्ध दर्शन जो है, इसलिए हम कहते हैं कि बौद्ध दर्शन मेटाफिजिकल दर्शन नहीं है, नैतिक दर्शन है। अपना अपना कर्म नैतिकता बनाओ, भगवान आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और अपना कर्म आपका खराब है तो भगवान आपको जन्नत में नहीं, स्वर्ग में नहीं भेज सकता। तो उसने कहा क्या करो फिर? उन्होंने कहा कि मानवता का कल्याण, संसार का कल्याण करो। ये प्रश्न छोड़ दो वेद में जो उठाए गए हैं। और कल्याण करने के लिए जब चलोगे तो बुद्ध ने कहा कि जब आप दुनिया में चलोगे तो आपको लगा, लगेगा कि दुनिया में तीन प्रकार के दुख हैं। सर्वम दुखम। बुद्ध ने चार आर्य सत्य दिए। उन्होंने कहा कि चार नोबल ट्रुथ है, उसी पर सारा का सारा आपका जीवन खड़ा हुआ है। उनको उन्होंने नोबल ट्रुथ कहा, बस यही सत्य है और यही दर्शन है सारा। तो पहला पहला सत्य क्या है? सर्वम दुखम। किसी आदमी को देख करके ये मत जलो कि इसके पास इतना रुपया है, करोड़ एंजॉय कर रहा है तो शराब पी रहा है। उसके पास जा कर के देखो, उसे कोई ना कोई दुख ज़रूर होगा। उससे जब पूछोगे, उसके हृदय में उतरोगे तो वो बताएगा मुझे ये दुख है। तो हर आदमी जो है उसको कोई ना कोई दुख है, जितना भी है। लोगों के दुख को जानने की कोशिश करो, किसी से जलो मत, ईर्ष्या मत करो किसी से, बल्कि ये करो कि देखो उस, उसका दुख क्या है। तो उन्होंने कहा तीन दुख ऐसे हैं जो यूनिवर्सल हैं, जो हर एक को है, जरा, मरण और व्याधि। जन्म के समय सबको दुख होता है, रोता हुआ पैदा होता है, कोई आदमी दुनिया में हंसता हुआ पैदा नहीं हुआ। तो जरा का दुख एक जन्म का दुख है आदमी को, एक जरा का दुख है बुढ़ापे का। बुढ़ापे में आदमी को इतना दुख होता है, इतना दुख होता है, कभी ये हड्डी कांप रही है, कभी ये हड्डी कांप रही है। बुद्ध ने जरा को, एक बुढ़े को देखा था, लाठी पकड़ करके कमर झुका करके चल रहा था। तो बुद्ध ने कहा कि ये आदमी खड़ा क्यों नहीं होता? तो नौकर कहने लगे जी बूढ़ा आदमी है, इसकी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई है, खड़ा नहीं हो सकता। कहने लगे आप भी जब बुढ़े हो गए आपको यही दुख उठाना पड़ेगा, क्योंकि जरा जो है ये बहुत बड़ा दुख है और हर एक को बुढ़ापा आएगा। या तो आदमी जवानी में ही अपने आप को ख़त्म कर ले और मरेगा तो बुढ़ापे में सबको यही दुख होगा। तो पहला दुख है जरा।
दूसरा है मरण। मरते समय आदमी को खुद भी दुख बहुत होता है और जो दूसरे आदमी उनको भी दुख दे के जाता है। तो जरा मरण। और तीसरा उन्होंने कहा जब तक ये शरीर है कोई ना कोई व्याधि इसमें ज़रूर लगेगी। किसी को नज़ला होगा, किसी को ज़ुकाम होगा, किसी को बुखार आ जाएगा। बुद्ध ने कहा ये शरीर व्याधियों का घर है। तो ये तीन दुख जो हैं ये आदमी के, इन दुखों को जाकर के दूर करने की कोशिश करो। बस यही संसार में पहला नियम ये है। बजाय भगवान की चिंता करने के आप ये काम करो। तो किसी को बुढ़ापे का दुख है तो उसको कैसे बचाओगे आप? किसी को मृत्यु का दुख हो रहा है तो उसे कैसे बचाओगे? और किसी को शरीर में व्याधियां लगी हुई हैं तो उन्होंने कहा कि पहला काम ये है। अब उन्होंने कहा कि दूसरा सत्य क्या है फिर? ये दुख जो है इनका कारण क्या है? तो उन्होंने कहा कि हर एक दुख का कोई ना कोई कारण होता है, बिना कारण के कार्य हो ही नहीं सकता, बिना कॉज के कोई इफेक्ट नहीं हो सकता। इसको उन्होंने कहा प्रतीत समुत्पाद, try to find out the cause. और जब कॉज को आप रिमूव कर दोगे इफेक्ट अपने आप दूर हो जाएगा। तो कॉज को जानने की कोशिश करो कि इस आदमी को क्यों दुख हो रहा है, इसको बुढ़ापे का दुख क्यों आया, इसका मृत्यु को दुख क्यों हो रहा है, इसके शरीर में जो रोग लग रहे हैं इसको क्यों लग रहे हैं। तो जब कॉज आपको पता लग जाएगा तो try to find out the cause. जब कॉज का पता लग जाएगा तो ये बहुत लंबा दर्शन है, बारह लिंक दिए हैं इसको, द्वादश लिंक, इसको द्वादश निदान कहते हैं कि बारह लिंक हैं। वो बारह लिंक से आपको पता लगेगा कि कौन कौन सी चीज़ किस किस चीज़ का कारण होती है। उन बारह लिंक को सारा एक्सप्लेन करो। सारा बुद्ध दर्शन द्वादश निदान पर ही खड़ा हुआ है। उस द्वादश निदान में अंत में जो आता है वो है अविद्या। अविद्या के कारण से हम जानते नहीं कि कौन सी चीज़ का क्या प्रभाव होगा, इसलिए हमें तो हमें अगर ये हो कि आम खाने से ये प्रभाव होगा तो हम आम बचाएंगे। अगर हमें ज्ञान नहीं है आम के ये होगा तो आम खाए जाएंगे, नुकसान हो जाएगा। तो बुद्ध कहते हैं इसमें एक काम ये करो, आपको जो क्लेश हैं सारे, उन क्लेशों को दूर करने के लिए उन्होंने एक विहार बनाया और विहार में कहा कि उन क्लेशों को दूर करने के लिए आप चार काम करो। सबसे पहला काम क्या है? उन्होंने कहा मुदित, जो संसार के अंदर फल रहे हैं, फूल रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, ऊंचे बढ़ उठ रहे हैं, उनको देख करके जलो मत, बल्कि मुदित होकर के प्रसन्न होकर उनसे पूछो आपने इतनी उन्नति कर ली, धन्य है, हमें भी रास्ता बताओ इसका।
तो उनको प्रसन्नता के कारण से, उनको देख करके प्रसन्नता के कारण उनसे मिलोगे, वो आपसे देखेंगे तो ईर्ष्या के कारण से आपको जो दुख होता है, जो ईर्ष्या आपको जला देती है, ईर्ष्या की अग्नि आपको भस्म कर देती है, उससे बचने का एक ही तरीका है कि उनसे ईर्ष्या करने के बजाय उनको देख करके उनसे पूछो। तो उसके लिए उन्होंने कहा कि आपका स्वभाव जो है वो अगर समुद्र, आपका तंग नज़र है, आपकी आपकी दृष्टि बड़ी घटिया है, तो आप क्या करोगे, उनसे जलोगे, उनका नाश करने की कोशिश करोगे, अपना नाश कर लोगे, क्योंकि अग्नि आपका ही नाश करेगी। और कहते हैं आप उनके पास जाओगे तो आप कहोगे आपने इतनी तरक्की की है। तो जैसे सागर होता है, समुद्र क्या करता है कि जब चंद्रमा बढ़ता है तो समुद्र के अंदर ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं। तो बुद्ध कहते हैं कि तुम्हारा विशाल हृदय हो जाएगा समुद्र की तरह से कि दूसरों को बढ़ते हुए देख करके खुश हो और उनके साथ जा कर के जो बराबर वाले हैं उनसे मैत्री, आप भी क्लर्क हो ये भी क्लर्क है, तो दोनों मैत्री करके चल भाई हम तुम्हें एक से हैं और हम साथ साथ उन्नति करेंगे, तू भी सेक्शन ऑफिसर बनना मैं भी बनूंगा। तो बराबर वाले जो हैं उनके साथ मैत्री करने की कोशिश करो। जब मैत्री करोगे तो आपको ईर्ष्या नहीं होगी, आपको जलन नहीं होगी, आप किसी से भी दुश्मनी नहीं करोगे, मैत्री हो जाएगी। और मैत्री में बुद्ध बुद्ध क्या कहते हैं कि मैत्री का एक ही प्रमाण है। मैत्री का मतलब है सुख दुख में साझा। मैं जो हूँ अपने उसके सुख में सुखी हूँ और उसके दुख में दुखी हूँ, तो मुझे कभी दुख नहीं होगा दुनिया के अंदर, दुख हरण हो जाएगा। तीसरी चीज़ इन्होंने क्या की, जो अपने से छोटे हैं नीचे, उनसे घृणा मत करो, उनको ऊपर उठाने की कोशिश करो। तो करुणा, तीसरी चीज़ है करुणा। हम क्या करते हैं, जो छोटे हैं उनको घृणा, अरे कह रहा चपरासी है, मैं इसके साथ क्यों बैठूं, और कोई छोटा होगा कह रहा है सड़क पर। तो घृणा जो है आदमी को नाश कर देती है घृणा। तो बुद्ध कहते हैं कि जो आपसे छोटे हैं, गिरे हुए हैं, पतित हैं, उनके प्रति करुणा का भाव रखो। आज तू नीचे गिरा हुआ है, कल तू कल तू भी ऊपर उठ सकता है, आ जा। तो बुद्ध ने उसके लिए तरीका बताया जिस तरीके के ऊपर सारा दीनदयाल उपाध्याय का दर्शन खड़ा हुआ है। दीनदयाल उपाध्याय जो थे उन्होंने क्या काम किया कि जहाँ जमुना के किनारे मथुरा में रहते हैं वहाँ पानी जल्दी निकल आता है, आप कुआं खोदोगे तो जल्दी पानी आ जाएगा। तो उस कुएं में, वहाँ उनके गांव के पास एक कुएं में आदमी गिर गया।
अब गिर गया आदमी तो ये दीनदयाल उपाध्याय उधर से आ रहे थे, नीचे से वो आवाज़ लगा रहा, भैया मुझे बचाओ, कुएं में गिर गया। तो ज़्यादा गहरे कुएं नहीं होते, तो दीनदयाल जी खड़े हो गए और दीनदयाल ने कहा भैया कुछ मैं हाथ नीचे झुकाऊंगा, कुछ तू हाथ ऊपर उठा, तो मैं नीचे झुकूंगा और तू हाथ ऊपर उठाया तुझे निकाल लूँगा। तो दीनदयाल ने स्वयं लिखा कि ये मैंने बुद्ध से सीखा है। जब वो गिरे हुए लोग हैं, पतित लोग हैं, हम कहेंगे कि तुम खुद ऊपर उठने की कोशिश करो और मैं अपना हाथ नीचे करूंगा, मैं ऊपर उठा दूंगा। तो तीसरी चीज़ बुद्ध ने कही करुणा। तो जो करुणा करने वाले आदमी संसार में कभी दुखी नहीं होते। और चौथी चीज़ की उन्होंने उपेक्षा। जो दुष्ट हैं उनसे ना लड़ाई करो ना दोस्ती करो, उनसे बच कर के चलो। काटे चाटे स्वान के दो भांति विपरीत। कुत्ता जब चाटता है तब भी वो कीटाणु लग जाते हैं तो बीमारी हो जाती है, और कुत्ता काट ले तब भी बीमारी होता है। तो तरीका क्या है कि कुत्ते से बच कर के चलो, इसी में बचाव है। तो बुद्ध ने कहा कि चौथी चीज़ क्या है, उपेक्षा। तो चार चीज़ें उन्होंने कहा कि संसार में अगर सुखी रहना चाहते हो, दुख दूर करना चाहते हो संसार के, तो ये चार विहार बना लो। विहार मतलब हैबिट, ये जीवन की हैबिट बना लो। तीसरा सत्य उन्होंने कहा कि जीवन में निराशा मत आने दो। मैं दुखी हूँ और दुख का कारण भी पता लग गया, तो दुख का निवेदन निर्वाण वो भी हो सकता है, निवारण भी हो सकता है। उसको कहा निर्वाण। दुखों की आत्यंतिक निवृत्ति ही निर्वाण है। जब मुझे कारण पता लग जाएगा और कारण के बाद उसका तरीका भी पता लग जाएगा, तो तरीके को पालन करूंगा तो मुझे दुखों से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। तो इसलिए पॉजिटिव होकर के चलो। दुख में कभी भी निराश मत हो। दुख में रखो कि आज अगर मेरे जीवन में अंधेरा है तो कल मेरे जीवन में ज़रूर प्रकाश आएगा। तो बुद्ध ने कहा कि हमेशा आशावादी होकर के चलो, और आशावादी होकर के चलोगे तो दुख नहीं होगा, क्योंकि निराशा दुख का कारण है। सबसे बड़ा कारण दुख का निराशा है, और जो आदमी निराशा के उसमें पड़ जाता है वो कभी जीवन में सुखी हो ही नहीं सकता। इसलिए बुद्ध कहने लगा कि सोचो तीसरा सत्य कि दुख का निवारण भी है। फिर उन्होंने कहा कि निवारण है तो रास्ता बताओ। तो बुद्ध ने कहा कि दुख निवृत्ति मार्ग भी है। वो मार्ग कौन सा है? उन्होंने आठ रास्ते बताए उसके लिए। अष्टांग योग बताया कि आठ स्टेप हैं, उन आठ स्टेप पे चलोगे तो संसार के अंदर कभी भी दुखी नहीं होगे। पहला उन्होंने सबसे शुरू किया सम्यक दृष्टि। संसार को जब देखो तो उचित दृष्टि से देखो, कौन सी चीज़ से हमें लाभ है, सत्य असत्य वस्तु विवेक।
कौन सी चीज़ सत्य है? एक आदमी जो है वो बहुत पैसा कमा रहा है और एक आदमी जो है कीर्ति अर्जित करता है। तो आप ये कोशिश करो, पहली, पहला ही बुद्ध का ये कहना है कि आप क्या कोशिश करो कि क्या पैसा हमेशा रहने वाला है या कीर्ति हमेशा रहने वाली है। और अगर आपने कहा कि कीर्ति हमेशा रहने वाली है, पैसा तो आने जाने वाला होता है। पैसा तो वैश्याओं के पास इतना पड़ा हुआ है कि करोड़पति वैश्याएं हैं, लेकिन कीर्ति नहीं है समाज के अंदर। और कीर्ति ऐसी है कि महाराणा महाराणा प्रताप को मरे हुए कितने साल हो गए, लेकिन उनकी कीर्ति आज तक जीवित है। तो बुद्ध कहते हैं पहला ये है, पहला ये है सम्यक दृष्टि। संसार की हर चीज़ में ये देखो कि कौन सी चीज़ सदा रहने वाली है, सत्य है, और कौन सी चीज़ नश्वर है। तब आप जा कर के ठीक कर सकोगे। जब आपका सत्य सत्यासत्य विवेक ही नहीं है तो आप गलत रास्ते कैसे बचोगे। तो पहला काम उन्होंने कहा कि पहला काम क्या होगा, सम्यक दृष्टि। अब ये पहला काम बड़ा मुश्किल है, आदमी की सम्यक दृष्टि नहीं हो पाती। तो बुद्ध ने कहा इसके लिए बड़ा अभ्यास करना पड़ता है। कौन सी चीज़ सदा रहेगी कौन सी नहीं। हम प्रलोभन में आकर गलत काम कर लेते हैं, और अगर विवेक का प्रयोग करेंगे, क्योंकि शुरू में ही उन्होंने कहा था कि वेद को मत मानो, विवेक को मानो, अपनी बुद्धि को। जब आप बुद्धि का प्रयोग करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये चीज़ सदा रहेगी और ये चीज़ सदा नहीं रहेगी, तो आप उस चीज़ की तरफ नहीं जाओगे जो सदा नहीं रहने वाली, इसकी तरफ आओगे। जब सम्यक दृष्टि हो गई आपकी तो आप क्या करोगे, सम्यक आचार। फिर अब आपका आचरण भी सम्यक हो जाएगा, शुद्ध हो जाएगा। आपके पैर उधर की तरफ उठेंगे नहीं जिधर गलत रास्ता है। तो सम्यक आचरण बनाओ अपना। फिर सम्यक क्या करोगे, जब आचरण ठीक करना है तो उसके लिए आप क्या करोगे, सम्यक व्यवसाय। वो व्यवसाय चुनो जो आपको कीर्ति दिलाने वाला, आपके मन को प्रसन्न करने वाला, आपको दुनिया में अच्छे ऊंचा उठाने वाला है। तो आप व्यवसाय भी सम्यक चुनोगे। फिर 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 कर्मांत, जो कर्म मैं कर रहा हूँ उसको देखो, इस कर्म का क्या फल मिलेगा। मैं नीम बो रहा हूँ तो मेरे घर में नीम ही पैदा होगा, मैं आम बो रहा हूँ तो आम पैदा होगा। तो कर्म जो करो वो सोच करके, कोई कर्म ऐसा मत करो बिना सोचे हुए, वो सोच करके कर्म करो। जब ये आपका होगा तो सम्यक आजीविका। अब ये जो चीज़ है बुद्ध की, इसको चाणक्य ने बहुत अच्छा लिया है।
बुद्ध की इस चीज़ को सम्यक आजीविका, आजीविका कमाने के साधन जो हैं, जो आदमी गलत तरीके से कमाता है उसकी कमाई गलत तरीके से जाती है। इसको सारी दुनिया ने माना है। माले हराम बूदो बजाय हराम रफ्त। जो आदमी हराम की कमाई करते हैं उनकी कमाई भी हराम के कामों में चली जाती है। जो आदमी गलत तरीके से कमाएगा वो क्या करेगा, शराब पीने के लिए चला जाएगा, कहीं और दुकान पर चला जाएगा, जुआ खेलने चला जाएगा। तो आजीविका जो है वो इस तरीके से कमाओ। चाणक्य ने कहा कि सबसे बड़ी शुद्धि जो है वो आय की शुद्धि है। मेरे पास जो पैसा आ रहा है वो शुद्ध तरीके से आना चाहिए, गलत तरीके से आना नहीं चाहिए। क्योंकि उसने कहा चाणक्य ने कि जो अशुद्ध तरीके से कमाई होती है वो अशुद्ध तरीके से ही नाश कर देती है, वो नाश का कारण बन जाती है। घर में अगर नाश का कारण लाना है तो शुद्ध आयु। और यही बात फिर इन्होंने कही आज के ज़माने में। आज के ज़माने में जम्बेश्वर ने कहा, जम्बेश्वर ने आज का कहा कि जो गलत कमाई होती है वो दो जगह जाती है, या डॉक्टर के जाती है या डाकू ले जाते हैं उसको। गलत तरीके से आपने पैसा कमाया और उस पैसे को आपने इकट्ठा करके रख दिया तो डाकू आपके घर में कि इसके घर में बहुत सोना है, डाका पड़ेगा। और अगर डाका नहीं होगा तो क्या होगा, आप जो गलत तरीके की कमाई है, कभी उससे हलवा खा रहे हो, कभी रबड़ी खा रहे हो, तो सौ तरह की बीमारियां लग जाएंगी। एक डॉक्टर आ रहा है हार्ट का इंजेक्शन लगा रहा है, दूसरा डॉक्टर आ रहा है डायबिटीज़ की इंजेक्शन लगा रहा है, तो सोलह डॉक्टर आपने रखे हुए हैं और सोलह तरह की दवाई खा रहे, इंजेक्शन लग रहे हैं, तो रोज़ाना सोलह सौ रुपया खर्च हो रहा है आपका। तो जम्बेश्वर ने कहा कि दो ही जगह जाती है हराम की कमाई, या डाकू ले जाते हैं या डॉक्टर ले जाता है, जीवन में सुखदाई नहीं बनती वो। आपने पैसा बहुत कमा लिया, माल बहुत खा रहे हो उससे, लेकिन दिन में छः छः इंजेक्शन लग रहे हैं। तो बुद्ध कहते हैं कि आपका सम्यक आजीविका होना चाहिए। आजीविका के साधन वो रखो जो शुद्ध तरीके से कमाई आए। तो इस तरह से उन्होंने आजीविका भी कहा। फिर उन्होंने कहा कि आपका जो व्यवहार है लोगों के साथ वो ऐसा होना चाहिए, जिसके लिए उन्होंने चार वो बताई दिए थे कि वो विहार ले आओ सारे के सारे। फिर उसके बाद उन्होंने कहा शील और समाधि। बच आदमी के जीवन में सबसे बड़ी चीज़ शील होनी चाहिए। अगर शील नहीं है आपके जीवन के अंदर, उन्होंने कहा तीन चीज़ हमेशा रहने वाली है। एक शील हमेशा रहने वाली है, एक शुचि हमेशा रहने वाली है। अब आदमी क्या करता है कि आपने शुचि नहीं रखी, गंदगी गंदगी की हैबिट में पड़ गई, गंदा भोजन कर रहे हैं, गंदा खा रहे हैं, तो थोड़े दिनों बाद आपको खुद ही उससे घृणा हो जाएगी।
और शुचि जो है वो आपका, आपकी हमेशा रहने वाली है। तो बुद्ध ने कहा ये तीन चीज़ें लाओ, पहले शुचि लाओ अपने जीवन के अंदर, ये शुचि जो है हमेशा रहेगी, और अशौच जो है थोड़े दिनों के बाद आदमी उससे घृणा करने लगेगा। अशौच आप खुद ही उससे घृणा करने लगोगे। तीसरी चीज़ शील, आदमी जो है अश्लीलता जो है उसको ज़्यादा दिनों से नहीं चल सकती, थोड़े दिनों बाद में अश्लीलता को छोड़ करके घृणा, उसी अश्लीलता से घृणा करेगा। शील सदा रहने वाली है। और तीसरी चीज़ बुद्ध ने कही जो हमेशा रहेगी वो है प्रेम, स्नेह। प्रेम का मतलब ये नहीं लव, उन्होंने कहा स्नेह। स्नेह का मतलब करुणा करो, दुखी हो, उनके साथ खड़े हो जाओ। तो तीन चीज़ें बुद्ध ने कहा ये अपने जीवन में लाओ, तीन चीज़ें ये आ जाएंगी। ये तीनों शील हैं। इस शील के आधार पर हमारे इन्होंने नेहरू जी ने पंचशील बना दिए थे, तीन शील हैं। और जब ये तीनों शील आ जाएंगे तो सम्यक समाधि। तो बुद्ध कहता है कि दुनिया का कोई दुख आपको दुखी नहीं कर सकता। ये जो तीसरी जो अंतिम बात कही है बुद्ध ने, वो साइकोलॉजिकल बात कही है। वो फ्रायड कहता है कि बुखार में हम, बीमारी में हम उतने दुखी नहीं होते जितना बीमारी की चेतना से दुखी होते हैं। मुझे 103 बुखार है, वो इतना दुखदाई नहीं होगा, लेकिन मुझे चेतना होती है हाँ 103 बुखार हो गया, वो हार्ट अटैक भी करा सकता है मुझे। तो बुद्ध ने कहा कि आपको कितने दुख आ जाएं, लेकिन दुख की चेतना नहीं आएगी कभी भी आपको। मैं बूढ़ा हो गया हूँ, इस बूढ़े का कभी आप लोगों के सामने रोना नहीं रोगे कि बूढ़ा हो गया हूँ। अरे बूढ़ा तो होना ही था, सबको होना था, ये तो ये भी हो गया, तो क्या हो गया। तो उन्होंने कहा कि रोग की, दुख की चेतना जो है वो आदमी को दुखी करती है। दुख की चेतना समाप्त हो जाएगी, आपके अंदर इतनी शक्ति आ जाएगी कि कितना ही बड़ा दुख आए आपको उसकी कोई चेतना नहीं होगी। तो बुद्ध ने ये अष्टांग मार्ग बना करके दे दिए। तो इसलिए भगवान को बुद्ध ने बिल्कुल एलिमिनेट कर दिया और कर्म को प्रधान कर दिया। अपने कर्म को देखो, अगर आपके कर्म शुद्ध हैं तो भगवान कुछ नहीं बिगाड़ सकता, आपके कर्म अशुद्ध हैं तो भगवान आपको स्वर्ग नहीं दे सकता। तो बुद्ध की थ्योरी इसलिए कठोर नैतिकता की थ्योरी कहलाती है। ये दूसरी चीज़ सामाजिक काम किया बुद्ध ने। सामाजिक काम किया था वो ये था कि देश के अंदर से छुआछूत को मिटाने वाले बुद्ध हैं। इसमें भी उन्होंने सारनाथ के ब्राह्मणों से शास्त्रार्थ किया कि जन्म से कोई आदमी बड़ा नहीं होता। उन्होंने कहा जब जन्म का प्रोसेस एक सही है, ब्राह्मण को कहा कि तू और तरीके से पैदा हुआ है और शूद्र और तरीके से पैदा हुआ है, तब तो भेदभाव होना चाहिए। जब दोनों की प्रजनन की क्रिया एक सी है, सारे घोड़े एक ही प्रजनन क्रिया से होते हैं, तो घोड़ों में कोई ब्राह्मण और शूद्र घोड़ा नहीं होता।
तो ऐसे सारे मनुष्य एक ही प्रजनन क्रिया से पैदा होते हैं। तो ये मनुष्य का जो भेदभाव है, ये तुमने अपनी सुपीरियोरिटी के लिए समनाश करने का कारण बनाया हुआ है। इसलिए मनुष्य का क्या, तो उन्होंने कहा कर्म प्रधान। उन्होंने ब्राह्मण से कहा कि एक बड़ा लुच्चा आदमी है, बदमाश है, चोरी करता है, दुनिया को लूटता है, लेकिन वो ब्राह्मण है तो क्या तुम उसको पूज्य मानोगे या उसको दंड दिलवाओगे राजा से? उन्होंने कहा दंड दिलवाएंगे। जब दंड दिलवाओगे तो कर्म प्रधान हुआ, जाति कैसे प्रधान हो गई? और उनका एक शूद्र है, बहुत अच्छे कर्म कर रहा है, उसे राजा के पास ले जाके कैसे दंड दिलवा दोगे आप? इसलिए कि शूद्र है इसलिए डंडे लगवाओ, तो उनका उसको दंड नहीं दिलवा सकते। तो इसलिए आदमी के कर्म देखो, आदमी की जाति मत देखो। तो बुद्ध ने वो भी ख़त्म कर दिया। तो बौद्ध दर्शन जो है वो सामाजिक दर्शन भी है और नैतिक दर्शन भी है, ये हमारा। लेकिन भगवान को नहीं मानते, वो वेद को नहीं मानते, इसलिए इनको नास्तिक कह दिया। हालांकि दुनिया का बहुत श्रेष्ठ दर्शन है ये।